महराष्ट की सत्ता से उधव ठाकरे की विदाई हो चुकी है शिव सेना के बागी विदाईकों ने उधव ठाकरे की CM की कुर्सी छीन ली ऐसे में अब उधव ठाकरे के विरोधियों को उन पर निशाना साधने का मौका मिल गया है ऐसे में कंगना रनाउत भी कहां पीछे रहने वाली थी उधव ठाकरे के स्तीफे के बाद कंगना रनाउत ने विडियो डाल कर उधव ठाकरे और शिव सेना पर निशाना साधा है 1975 के बाद ये समय भारत की लोक तंत्र का सबसे महत्तोपून समय है 1975 में लोक नेता जेपी नारायन की एक ललकार से सिंगहासन छोडो की जनता आती है सिंगहासन गिर गए थे 2020 में मैंने कहा था के लोक तंत्र एक विश्वास है और सत्ता के घमन में आकर जो इस विश्वास को तोड़ता है उसका घमन तूटना भी निश्चित है और ये किसी विशेश की कोई शक्ती नहीं है ये शक्ती है एक सच्चे चरित्र की और दूसरी बात हनुमान जी को शिव का बार्मा अवतार माना जाता है और जब शिव सेना ही हनुमान चालिसा को बैन कर दे तो उन्हें तो फिर शिव भी नहीं बचा सकते हर हर महादेव जय हिंद जय महराश्टि और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं